So Hello Everyone, कैसे आप सब उमीद करते हैं, मस्त होंगे दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने घर बेटे HDFC का Mobile Banking चालू करना चाते हैं अगर आपका एकाउंट HDFC में है और आप चाते हैं मैं अपने मोईल में HDFC का रजिस्टेशन करके Mobile में चलाना चाता हूं कैसे किया जाए किया होगा तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इसी पे बात करने वाले हैं कि आप अपने घर बेटे अपने मोईल में Mobile Banking HDFC का कैसे रजिस्टेशन कर सकते हैं और कैसे चालू कर सकते हैं और इसमें क्या क्या बेनिफिट होने वाला है सारी स्टेप मैं आप लोग को बताऊंगा ताके इस वीडियो के हैसे आप भी अपना HDFC का Mobile Banking रजिस्टेशन चालू करके आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं गाजिस के आपको अपने घर बैठे आप ये चालू कर सकते हैं तो अगर आपको सिखना है अगर आपको जानना है तो आज के इस वीडियो को लाइश्टाक और ध्यान से देखना क्योंकि आज का वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही पैदा है कि इसी तरह का कोई भी तिप्स एंड ट्रिक या कोई भी नौलेजबल वीडियो आएगा तो सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं और कुछ नए सिखर आगे बढ़ सकते हैं सबसे पहले आपको प्लेश्टोर के अंदर में आजना है और प्लेश्टोर के अंदर म mobile banking का एक यह एप है यह आपको play store पे मिल जागा download कर लेना है चलिए दोस्तों मैं already इसको download कर चुका हूँ download करने के बाद finally इसको open कर लेना है चलिए गाज मैं open भी कर लिया हूँ open करने के बाद दोस्तों आपको फुज़र wait करना है और wait करने के बाद यहाँ पे allow का permission कर देना है allow का permission करने के बाद continue पे click करना है continue पे click करने के बाद यहाँ देख सकते allow मांगड़ है यहाँ पे allow करना है चलिए दोस्तों मैं allow कर दिया हूँ allow करने के बाद welcome to hdfc bank दोस्तों यहाँ पर registration करना है registration करने के बाद दोस्तों यहाँ पर continue का एक option है continue वाले पर click कर दिना है चलिए दोस्तों continue पर click कर दिया हूँ continue पर click करने के बाद दोस्तों इसके अंदर में आप लोग को यहाँ पर में तीन ही step है सिर्फ और सिर्फ तीन स्टेप को complete करना है और ये तीन स्टेप से आप HDFC का mobile banking चालो करके और finally अच्छी तरीका से इसको यूज कर सकते हैं सबसे पहले आपको करना है क्या customer ID डालना है आप जैसे आप अपने account को open किये थे यहाँ पे अपने HDFC account खाता खुलाये थे तो वहाँ पे आपको यहाँ पे मिला होगा customer ID customer ID आपको यहाँ पे fill up कर लेना है और आपके HDFC में जो आप mobile number दिये हैं वो mobile number को यहाँ पे fill up कर लेना है उसके बाद continue पे click कर लेना है तो चलिए दोस्तों यह दोनों चीज में आपको यहाँ पे fill up कर गए continue कर देता है दोस्तों fill up कर दिया हूँ fill up करने के बाद continue पे click करना है continue पे click करने के बाद इस पे एक OTP आएगा OTP को यहाँ पे fill up कर देना है चलिए यहाँ पे OTP आचुका है कार्ट होता है यानि कि debit कार्ड वह आपको यहां आ सो करेगा यहां पर अपना pin डालना atm card का pin डालना है उसके बाद आपका जो card होगा card का expiry month डालना है उसके बाद expiry debt डालना है और उसके बाद यहां पर देख सकते continue कर देना है तो चलिए दोस्तों इसको भी मैं fill up कर देता हूं फिर यहां continue कर देता हूं दोस्तों fill up कर दिया हूं fill up करने के बाद continue पर आपको click करना है continue पर click करने के बाद continue पर click करना है गाज यहां देख सकते हमारा इसके अंदर में log in करना हो तो चलिए दोस्तो यह जो चाड डिजिट का जो ऊपर डालियेगा वो नीचे भी आपको यहांपे पिन डालना है गाई उसके बाद यहां पर सम्मीट पर किलिक कर दिना है अनली डाल दिया हूं उसके बाद यहां पर सम्मीट पर किलिक कर दिना है सम्मीट पर किलिक करने के बाद हमारा जो है रजिस्टेसन सेक्सपुली हो चुका है दोस्तों यहां पर देख सकते हैं हमारा ज अक्सेसफbnली हो चुका है मैं जो मैं पीन बनाया था पिण यहां पर डदेता हूं कि दोस्तों यहां हमारा होचुका करना कानट क हैं नेक्च्ट करना है छुप करना है छिक कर दिया है यह स्कीप करने all आड़क मोबाइल वाइनकिंग रिजिस्ट्रेशन हो चुका है आप लोग इसी तरीका से अप कर सकते हैं अपने घर बैटे किसी को भी जरूरत नहीं आपको बढ़ान जानी की जरूरत है सिर्फ आप अपने घर बैटे इस तरीका से मोबाइल बैंकिंग चालू करके आप किसी को मैनी ट्रांसफर कर सकते हैं किसी को रिचार्ज कर सकते हैं खुद का रिचार्ज कर सकते हैं आप अपना self यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं तो आप लोग इसी तरीका से HDFC का Mobile Banking Registration चालू करके और आप यूज़ कर सकते हैं सोगाज मैं उमीद करता हूँ वीडियो समझ में आ गया वीडियो को लाइक कर दिजिए चैनल को सब्सक्राइब निकिए कर दिजिए ताके आने वाले वीडियो सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं और फिर से एक नए knowledge पा सकते हैं और आपका जो doubt के लिए नहीं हो पाता है तो मुझे comment करके भी पूछ सकते हैं मैं आप लोग को ज़रूर बताऊंगा तो चलिए दोस्तों फिर नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ मिलते हैं जब तेक लिए थाइंक्यू